दिवस सम्हारों के उपलक्ष में देश भर में 9 अगस्त से हर घर तिरंगा अभियान जारी है और इसी अभियान के तहट देश भर में तिरंगा रैली का भिया योजन किया जा रहा है राजधानी दिल्नी में सांसदों ने बाइक रैली निकाली इस बाइक रैली में उपराश्पती जगदीब धनकर केंद्रिय मंत्री गजिंदर सिंग शिखावत किरन रिजीजु और रामोहन राहिडू तिरंगा यात्रा में शामिल हुए उपराश्पती जगदीब धनकर ने आज भारत मंडबं से हर घर तिरंगा बाइक रैली को हरी जंडी दिखागर रवाना किया इस अवसर पर उपराश्पती ने देशवासियों को स्वतंतरता दिवस की शुप कामनाएं दी और कहा कि यह तिरंगा यात्रा विक्सित भारत के लिए एक मील का पत्थर की रूप में हमेशा याद किया जाएगा प्रशाइद करने के लिए शुरू किया गया था अब एक ही आंदोलन बन गया है तबसे लगातार क्रोड़ू लोग अपने घरू पर तिरंगा फेराते हैं और मेरे मन में कोई शंका नहीं है कि आने वाले 15 अगस्त पर एक या रिकोर्ट बनेगा हर गर तिरंगा होगा तिरंगा यात्रा को लेकर केंद्रिय राज्यमंत्री हर्शमल होत्रा ने कहा कि प्रधान मंत्री के आवान पर देश भर में यह यात्रा चल रही है युवा में राष्ट्रवाद और देश प्रेम का जज़वा दिखाई दे रहा है इस अवसर पर सांसत जगदंबिका पाल ने कहा कि वह केवल इस यात्रा के लिए दिल्ली आये हैं कल उनके लोगसभा क्षेद में भी तिरंगा यात्रा है लेकिन तेरा तारीक के लिए में खास तोर से इस तिरंगा यात्रा में सामिल होने आये जब कि कल मेरी छेत्र में भी तिरंगा यात्रा है हर साल की तरह इस बार भी तिरंगा यात्रा में युवाव का जोस नजर आ रहा है सुबह से ये तिरंगा यात्रा यहाँ पर निकाली गई है जो कि भारत मंडपम होते हुए इंडिया गेट होते हुए इंडिया गेट सरकल पर मेजर ध्यान चंद स्टेडियम में आकर खतम हु केमरे परशन राधिकेशन के साथ निशानत राइट डीडी न्यूज दिल्ली